Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम टीवी विजन लिमिटेड कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी के शेयर प्राइस तीन रुपये तीस पैसे है और आज के दिन ऑलमोस्ट पाँच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला। पिछले पाँच दिन में ग्यारह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक महीनों में पचास परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, छः महीनों में आठ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में बाईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और पिछले पाँच सालों में बानवे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो अट्ठानवे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए। ऑलमोस्ट इस कंपनी ने पैसा जीरो कर दिया। तो यहाँ कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है television programming and broadcasting activities sector में काम कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र ग्यारह करोड़ का है। stock का लो दो रुपये, stock का है चार रुपये और बुक वैल्यू नेगेटिव है बीस रुपये। प्रमोटर होल्डिंग तैंतीस परसेंट की है, उसमें से फोर्टी नाइन परसेंट के स्टेक्स यहाँ पे प्लेज है, यानी फोर्टी नाइन परसेंट के शेयर्स को गिरवी रखकर लोन लिया गया है। यहाँ कंपनी के quarter on quarter basis loss की बात करें तो कंपनी का लॉस काफ़ी टाइम से बढ़ते हुए देखने को मिला है और अभी भी ऑलमोस्ट चार करोड़ का लॉस है। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस भी काफ़ी लॉस हमें देखने को मिल रहा है, ऑलमोस्ट चौबीस करोड़ का। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव देखने को मिले एक सौ बारह करोड़ के, और बोरोइंग्स की बात करें तो यहाँ पे दो करोड़ के बोरोइंग्स है। और यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास तैंतीस परसेंट के स्टेक्स हैं और डीआईएस के पास सत्रह परसेंट के स्टेक्स हैं, जिसमें से इंडियन ओवरसीज़ बैंक और central bank of India company के पास ग्यारह परसेंट के स्टेक्स है और पाँच परसेंट के स्टेक्स है, यानी जो प्लेज शेयर्स हैं वो इन दोनों बैंक के ही पास है। पब्लिक होल्डिंग अड़तालीस परसेंट हमें देखने को मिली है, यानी ऑल ओवर इस कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं काफ़ी वीक हमें देखने को मिले। अगर आप ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हो जिस कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और year on year basis loss में है तो आपका पैसा डूब सकता है। तो क्या आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी के शेयर है? नीचे comment कीजिए। Thank you.